दोस्तों एचएससी ग्रुप सी भर्ती से जुड़े जो है आठ बड़े धमाके जो हैं आज किए गए हैं। अगर आप जाना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक आप जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel Yogi Smart में। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Yogi Smart को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ Telegram Channel को ज्वाइन कर लें। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे Telegram Channel का नाम है Yogi Smart. जो भी जॉब से जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए YouTube channel Yogi Smart को सब्सक्राइब जरूर करें और Telegram Channel से भी दोस्तों आप जरूर जुड़ें। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे Telegram Channel का नाम है Yogi Smart. दोस्तों HSC ग्रुप सी भर्ती को लेकर जो है अभी अभी आठ बड़ी खबर आई है। दोस्तों वीडियो को अंत तक आप जरूर देखना और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर भी जरूर करें। दोस्तों सबसे पहले देख सकते हैं HSC ग्रुप सी मेंस में जो है चार गुना से अधिक उम्मीदवारों को बुलाया जा सकता है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने ग्रुप सी पदों पर लिखित परीक्षा के लिए बुलाए जाने चार गुना से ज़्यादा उम्मीदवार। अब ये देख सकते हैं दोस्तों एक ग्रुप में एक ही उम्मीदवार को एक गिना जाएगा और भले ही सभी पदों के लिए पात्र हो, यानी कि एक जो ग्रुप रहेगा उसके लिए एक उम्मीदवार को ही चुना जाएगा। उसके अलावा अगर वही उम्मीदवार दूसरे ग्रुप के लिए भी पात्र है तो उसको अलग ग्रुप में जो है एक बार फिर से गिना जाएगा। इस तरह से जो है चार गुना से ज़्यादा उम्मीदवारों को जो है दोस्तों इसमें मेंस एग्जाम में बैठने का मौका मिल सकता है। उसके बाद जो है दोस्तों इसमें सामाजिक आर्थिक मापदंड के अंक को लेकर भी जो है दोस्तों इसमें बड़ी खबर आई है कि लगातार आप देख रहे हैं एचएससी के द्वारा डिटेल रिजल्ट जो जारी किया गया था सीईटी का, उसमें सामाजिक आर्थिक मापदंड के अंक भी जो है सार्वजनिक किए गए थे। इस कारण जो है दोस्तों लगभग जो है एचएससी के पास ये शिकायत आई थी कि किसी कैंडिडेट के घर में दो दो सरकारी होने के बावजूद भी उस कैंडिडेट ने जो है सीईटी में सामाजिक आर्थिक मापदंड के अंक का बेनिफिट लिया है। तो उसी को लेकर जो है दोस्तों यहाँ पर जो है ये डाटा जारी किया गया है। और अब ग्रुप सी के लिए जब भी एग्जाम होगा, जब भी ग्रुप सी मेंस का एग्जाम होगा, उस समय जो है जिस भी कैटेगरी के लिए, तो उस कैटेगरी की जो है दोस्तों कट ऑफ को भी जारी किया जाएगा कि इतनी कट ऑफ वाले जो कैंडिडेट हैं वो चार गुना के अंदर आने वाले हैं और इन कैंडिडेट को जो है इस परीक्षा में बैठने का मौका जो है वो दिया जाएगा। उसके बाद जो है दोस्तों पूर्ण स्कोर से ऊपर अभी तक उम्मीदवारों को लिखित परीक्षा में बुलाया जाएगा, यानी कि जो सीईटी पास जो कैंडिडेट हैं, जो सीईटी मेंस में बैठने वाले जो कैंडिडेट हैं, केवल उनको चार गुना के अंदर जो बुलाने का जो पॉलिसी है उसी के अंतर्गत जो है दोस्तों उनको लिखित परीक्षा, परीक्षा के लिए जो है दोस्तों बुलाया जाएगा। उसके बाद जो है आरक्षण कैटेगरी जनरल कैटेगरी से मिल सकता है लाभ, यानी कि सीईटी में जो है दोस्तों आपने देखा होगा लगभग कैंडिडेट ने ईडब्ल्यूएस को सिलेक्ट किया हुआ है जनरल कैटेगरी होने के बावजूद भी, और जो एक्स सर्विसमैन हैं इन सभी को जो है दोस्तों इसकी प्रेफरेंस देनी होगी। अगर इसकी प्रेफरेंस अगर कैंडिडेट नहीं दे पाते हैं तो इन कैंडिडेट को जो है दोस्तों जनरल कैटेगरी में शामिल कर लिया जाएगा।
अगर सीईटी परीक्षा के अंकों में परीक्षा लेते समय एक ही कैटेगरी के 2.25 लाख उम्मीदवार अगर जाते हैं तो इस दौरान जो है दोस्तों दैनिक सवेरा ने पूछा कि उम्मीदवारों को यह मांग की है कि सामाजिक आर्थिक मापदंड के पाँच अंकों के बगैर सीईटी की मुख्य परीक्षा के अंकों के आधार पर ली जानी चाहिए, क्योंकि काफ़ी ऐसे भी कैंडिडेट हैं जो मांग कर रहे हैं कि सामाजिक आर्थिक मापदंड के अंक को न देखते हुए जो है केवल और केवल जो सीईटी का जो आपका स्कोर जो है रिटर्न एग्जामिनेशन का जो स्कोर है उसी के आधार पर जो है चार गुना कैंडिडेट को जो है इसमें बुलाना, बुलाने का जो प्रावधान है वो करना चाहिए। उसके बाद जो है दोस्तों आप ये देख सकते हैं आपकी जो कैटेगरियां रहेंगी उनके लिए अब जल्द ही जो है दोस्तों इसके लिए नया शेड्यूल जारी किया जाएगा, क्योंकि लगातार जो है दोस्तों एचएससी के तीन चार नोटिस जो है अब लगातार फेक जो नोटिस आप लगातार देख रहे हैं। कल भी जो है दोस्तों एक नोटिस आया था, परसों भी एक एग्जाम डेट को लेकर नोटिस आया था जो कि चेयरमैन साहब के द्वारा बताया गया है, बिल्कुल फेक जो वो नोटिस है। और इसकी जानकारी जो है दोस्तों हमने Telegram Channel के माध्यम से आपको प्रोवाइड भी करवाई थी। अगर आप Telegram Channel से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो Telegram Channel से आप जरूर जुड़ें। उसके बाद जो है दोस्तों आपकी Haryana Police भर्ती को लेकर जो उम्मीदवार इच्छुक हैं Haryana Police भर्ती में जो एवरेज हो चुके हैं उनको इसमें छूट नहीं मिलेगी, उनको छूट नहीं मिलेगी। जो Haryana Police की जो आपकी आयु सीमा जो है अगर आप उससे ज़्यादा एवरेज हो चुके हैं तो आप अगर भला ही जो है आप CET पास कैंडिडेट हो, लेकिन आपको जो है इसमें आपको मौका जो है वो नहीं मिलेगा। अगले सप्ताह जो है ग्रुप के अनुसार जो है शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट की जो लिस्ट है वो जारी की जाएगी और अगस्त में जो है दोस्तों इसकी परीक्षा संभव हो सकती है। अगस्त की भी जो है दोस्तों हम अभी क्लियर नहीं कह सकते, क्योंकि हमने जुलाई में भी आपको पहले बता दिया था कि जुलाई में किसी प्रकार से आपकी परीक्षा नहीं हो सकती है, वो चाहे कुछ भी एजेंडा हो। आज भी जो है दोस्तों कैबिनेट मीटिंग होने वाली है, इस दौरान भी जो है सीईटी को लेकर क्या बड़ी अपडेट आती है, जैसे ही कोई अपडेट आएगी दोस्तों उसकी जानकारी भी हम आप सभी के साथ शेयर जरूर करेंगे। और अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Yogi Smart को Subscribe नहीं किया दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को Subscribe आप जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर भी जरूर करें। और वीडियो यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।